Hello guys, welcome back to my channel Lata's garden and blog. तो फ्रेंड्स, आज मैं अपराजिता प्लांट के बारे में बात करूंगी। इस भीषण गर्मी में मैं अपने अपराजिता प्लांट में कौन सा फर्टिलाइज़र दे रही हूँ और कौन सा खाद डाल रही हूँ, जिससे कि देखिए मेरे अपराजिता में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है और कलियाँ भी बन रही है और अभी इसमें भर भर के फ्लावर आ रहे हैं। और वह कौन सी फर्टिलाइज़र है जिसे मैं अभी इस भीषण गर्मी में अपराजिता प्लांट को दे रही हूँ, ये देखने के लिए आप लोग video के लास्ट तक बने रहिएगा। और जो भी मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ subscribe कीजिएगा और प्लीज़ video पूरा देखिएगा ताकि आप लोग भी जान सकोगे कि मैं इस अपराजिता प्लांट में कौन सा फर्टिलाइज़र दे रही हूँ अभी गर्मी में, जिसके कारण इसमें बहुत अच्छे से फ्लावर आ रहे हैं, बहुत अच्छे फ्लावरिंग हो रही है। तो फ्रेंड्स, यह पौधा बहुत ही शुभ पौधा माना जाता है और इसे शंखपुष्पी, विष्णुप्रिय, शिवप्रिय फूल भी कहते हैं। और तो फिर फ्रेंड चलिए मैं वह फर्टिलाइज़र बता रही हूँ। तो ये देखिए, ये है छाछ, जो हम दही को मथ कर मक्खन निकाल के अलग करते हैं और उसमें जो बच जाता है वो छाछ है। तो ये वही छाछ है जिसको हम मट्ठा, दही, मही और छाछ बोलते हैं। तो इसको, ये बहुत ही गाढ़ा है तो इसको हमें पतला करना है। ये देखिए, इस तरीके से पतला कर देना है। आधा लीटर छाछ था तो हम दो लीटर पानी में इसको मिला सकते हैं। इस तरह मिला के हम इसको बहुत ज़्यादा पतला कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अभी बहुत ज़्यादा भीषण गर्मी पड़ रही है तो इसके लिए ये ठंडी ठंडी आप फर्टिलाइज़र अपने पौधों को दें, बहुत अच्छा फ़ायदा करता है और ग्रोथ भी बहुत अच्छे से हो रही है। मैं अपने कई plants को ये वाला फर्टिलाइज़र देती हूँ और ये आसानी से घर में उपलब्ध रहती है, इसमें कोई खर्च वाली बात ही नहीं है। और तो फिर देखिए फ्रेंड्स, कुछ बातें हो जाए अपराजिता के plants के बारे में। और इसे आयुर्वेद में इसका बहुत ही खास महत्व है। इसकी फूल, पत्तियाँ और टहनियाँ और बीज, इससे बहुत सारी औषधियाँ बनाई जाती है आयुर्वेद में। और इसकी पत्तियों का स्वाद कड़वा होता है और इसे आप आसानी से बीज से ग्रो कर सकते हो। और आप नर्सरी में इसे लेने जाओगे तो पाँच से सॉरी दस से पचास रुपये तक मिल जाएंगे। उसकी साइज़ के अनुसार उसकी रेट भी होंगे। तो आप नर्सरी से लाके भी आसानी से घर में लगा सकते हैं। इस तरह से आठ से दस इंच के गमले में लगाओगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और उसमें क्या है, जड़ें उसकी अच्छे से फैलेंगी तो पौधा भी अच्छे से घना, बड़ा और बुशी होगा और जिससे कि उसमें फ्लावर इस तरह से अच्छे से आएंगे।
तो फ्रेंड्स, इसकी केयर की कुछ बातें हैं जिसको मैं बता रही हूँ, जो मैं अपने अपने अपराजिता के इस पौधे की करती हूँ। तो सबसे पहले तो इसकी मिट्टी की बात आती है। तो इसकी मिट्टी आप वेल्डन बनाइए, पानी गमले में रुके ना, और इस तरह से मिट्टी बनाइए। और सामान्य garden सॉइल, रिवर सॉइल और फिर कंपोस्ट खाद डाल सकते हो, कोई भी कंपोस्ट खाद डाल सकते हो। मैं तो गोबर के कंडे का यूज़ करती हूँ, वही डालती हूँ। और दूसरे केयर की बात की जाए तो इस तरह से अगर आपके फ्लावर सूख रहे हैं, इसमें फूलने खिलने के बाद सूख जा रहे हैं तो उसको निकाल देना चाहिए, क्योंकि इसमें इसको निकालना बहुत ज़रूरी होता है। इसमें फलियां बनने लग जाती हैं और फलियां बनने लग जाती हैं तो इसमें फ्लावर कम आने लगते हैं। और प्लांट क्या है, सा, अपना सारा एनर्जी बीज बनाने में लगा देता है, तो इसलिए इस सूखे हुए फूल को निकालते रहना चाहिए। और और तीसरे केयर की बात की जाए तो फिर गमले की इस तरह से सफाई करते रहना चाहिए बीच बीच में जो घास उगाते हैं उसको, और इसकी जो मिट्टी है उसको चेक करके ही आप पानी दें। देखिए मिट्टी इस तरह से सूखे होना चाहिए, हल्का सा मॉइस्चर रहना चाहिए, पूरा सूखे भी ना, और हल्के हल्के इसमें मॉइस्चर रहना चाहिए, गीला रहना चाहिए। और पानी ध्यान रहे पानी गमले में रुके ना, और सुबह शाम दोनों टाइम पानी दें। देखिए मेरा प्लांट कितना अच्छे से ग्रो कर रहा है और हेल्दी भी है। तो ये देखिए मैं क्या ठंडी खाद दे रही हूँ, वही है छाछ जो मैं अभी बना के रखी हूँ, तो उसको इस तरह से इसमें डाल देना है। अगर आपका प्लांट बड़ा है तो फिर ज़्यादा मात्रा में दो, और प्लांट अगर आपका छोटा है पौधा तो उसे कम मात्रा में दीजिए। और इससे आपको इसमें बहुत सारे जो पोषक तत्व रहते हैं ये पौधों को मिलेगा, और आपका पौधा देखिए इस तरह से फिर हरा भरा और खिलता हुआ नज़र आएगा। देखिए इसमें फूल इतने सारे खिलेंगे कि आप गिनते गिनते थक जाओगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर इसमें मेरे प्लांट में अभी समर में भी इतने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। इसका रीज़न वही है कि मैं अभी वही ठंडी खाद दे रही हूँ और बीच बीच में हर महीने मैं इसको गोबर की कंडे की खाद दे रही हूँ, कंपोस्ट खाद। और अभी जो लिक्विड फर्टिलाइज़र दी हूँ छाछ, उसका भी मैं प्रयोग करती हूँ। तो आप भी अपने गमले में अपराजिता के प्लांट में इस तरह से खाद दें, फर्टिलाइज़र दें, लिक्विड फर्टिलाइज़र, और इस भीषण गर्मी में भी अच्छे से अपने अपराजिता के पौधे में फूल लाए। तो देख सकते हैं इसमें अभी भी कलियां बहुत सारी बनी हुई हैं और कलियां बनते ही जा रही हैं। और अगर आप अपने अपराजिता के प्लांट को इस तरह से बूसी करना है, जैसे कि देख रहे हो मेरा वाला प्लांट थोड़ा बूसी है, तो मैं क्या की हूँ, बीच बीच में इसकी जो बेलें हैं उसके टिप को कट थोड़ा थोड़ा सा निकालते जा रही हूँ। शुरुआत की जो टिप है उसको निकाल देना है, कटिंग कर देना है। तो उससे क्या है, वहाँ से नई नई ब्रांचेस निकलेंगी और आपका जो पौधा है वो घना होगा, नई नई ब्रांचेस निकलेगी तो, और इस तरह से बहुत ही खूबसूरत लगेगा। और दूसरी बात, इसमें आप इस तरह से स्टिक लगा सकते हैं, सपोर्ट के लिए बहुत ज़रूरी है। और आप चाहे तो अभी भीषण गर्मी में मॉस स्टिक का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो आपका भी अपराजिता का पौधा इस तरह से बिल्कुल हरा भरा और फूलों से लदा हुआ दिखेगा, देख सकते हैं। और मुझे तो बहुत अच्छा लगता है इस प्लांट को देखकर। देख सकते हैं एकदम हरा हरा ग्रीन ग्रीन पत्तों के बीच में नीले नीले फूल, कितना खूबसूरत लगता है, बहुत ही सुंदर लगता है इसको देखकर। और इसका धार्मिक महत्व भी बहुत है और ये शिव प्रिय फूल है, इसे शिव जी को चढ़ाया जाता है, विष्णु प्रिय फूल है और यह बारहमासी फूल है। बारह महीने इसमें फ्लावर आते रहते हैं। थोड़ा सा ठंडी में इसमें फ्लावरिंग कम होती है और लेकिन फरवरी से लेकर अक्टूबर तक इसमें फ्लावर आते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी अपने अपराजिता में इस तरह से फ्लावर लाना चाहते हो, देखना चाहते हो, तो फिर जो मैं खाद बताई हूँ, जो फर्टिलाइज़र बताई हूँ और जो केयर बताई हूँ उसको कीजिए और अपने अपराजिता में ढेरों फूल पाइए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते।